तो nira app में हम Bank statement kaise upload करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं Bank statement statement वाला ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। इसके बाद दोस्तों हमसे पूछा जाएगा नेट बैंकिंग यहाँ पे फास्टिंग चलता है तो नहीं, हमारे पास नेट बैंकिंग नहीं है, तो अपलोड हम upload Bank statement पीडीएफ पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद हमसे पूछा जाएगा आपका कौन सा बैंक है, तो आपका जो भी बैंक है अपना नाम यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा। मेरा पंजाब नेशनल है तो मैं पंजाब नेशनल बैंक यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सर्च कर लिया। सर्च करने के बाद नीचे वाला जो एरर का ऑप्शन एस पीडीएफ आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। वो यहाँ पे आप एक वार्निंग वाला ऑप्शन पे आपको देखना है कि यहाँ पे आपको कोई भी स्क्रीनशॉट फोटो यहाँ पे नहीं upload करना है, ठीक है। यहाँ पे इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे तीन जो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी है दो महीने या तीन महीने का जो भी स्टेटमेंट आपसे मांगता है आपको यहाँ पे upload करना होगा। तो यहाँ पे देखिए जैसे हमने यहाँ पे आए और यहाँ पे हमने ए, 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 तीर वाला ऑप्शन पर हमने क्लिक किया। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ से जो भी आपका फाइल होंगे वो फाइल से आप अपना अपना स्टेटमेंट यहाँ से उठा लीजिएगा, उठाकर यहाँ से upload कर दीजिए। इसके बाद फिनिश पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यस upload पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ से हमसे मांगा जाएगा कि आप अपना पीडीएफ का पासवर्ड डाल दीजिए। जो भी आपका Bank statement का पासवर्ड है आपको फिलअप करना होगा। अगर आपका पंजाब नेशनल में है तो आपका अकाउंट नंबर ही आपका एक आपका अकाउंट नंबर ही आपका पासवर्ड होगा। अगर अदर बैंक होगा तो आप सर्च कर लीजिएगा, जो भी होगा पासवर्ड डाल दीजिएगा। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपका कितना लोन चाहिए, तो हम यहाँ पर बीस हज़ार लिखेंगे, ठीक है। हमें लोन बीस हज़ार की ज़रूरत है तो हम प्रोसेस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद थोड़ा देर हमें वेट करना होगा। वेट करने के बाद हमारा जो Bank statement है वो वेरीफाई किया जा रहा है। तो हमें दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा वेट, यहाँ पे थोड़ा एक दो, दो, दो मिनट का टाइम लग सकता है आपको। यहाँ पे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पे थोड़ा एक दो सेकंड आपको रुकना पड़ेगा। तो यहाँ पे दोस्तों अब हमसे पूछा जाएगा कि आप क्या आपके पास सैलरी स्लिप है, तो हमारे पास नहीं है तो हम नो पर करेंगे। अगर आपके पास सैलरी स्लिप है तो यस पर क्लिक करके सैलरी स्लिप का फोटो आपको देना पड़ेगा। हमारे पास नहीं है तो नो पर क्लिक करके सबमिट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे प्लीज वेट, तो यहाँ पे देखिएगा लोडिंग क्रेडिट यहाँ पे लिया जाएगा। फिर हमसे ऐसा बोला जाएगा अपना आधार नंबर डालिए और आधार कार्ड का आपका जो भी है बैक बैक का और फ्रंट का आपको फोटो यहाँ पे upload करना होगा। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। मैंने यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। मैंने upload यहाँ पे दोस्तों मैं आधार नंबर डालना भूल गया, आधार नंबर मैं फटाफट से डाल देता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद दोस्तों आप सबमिट पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हमने सबमिट पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा आपको। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको टाइमिंग ले लिया जाएगा, एक या एक या दो सेकेंड, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों ये upload हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ सकता है, एक दो मिनट या एक दो सेकेंड। यहाँ आपके नेट के ने, आपके नेट का स्पीड कितना है उस हिसाब से ये upload हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए प्लीज वेट है हमारा हो चुका है। अब हमें अगला स्टेप देखते हैं कि आगे का स्टेप क्या आता है। तो यहाँ पे दोस्तों आगे का जो स्टेप है यहाँ पे अब हमसे पूछा जा रहा है कि आपका जो एड्रेस है सेम है या नहीं है सेम। अगर सेम है तो यस पर क्लिक करेंगे और प्रोसेस पर क्लिक कर देंगे। हमारा सेम है तो हम सेम पर क्लिक करेंगे और प्रोसेस पर क्लिक कर देंगे। आप प्लीज वेट, हमें थोड़ा सा वेट करना होगा, ठीक है। तो हम वेट कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों अपलोडिंग क्रेडिट लाइन है हमारा, हमारे पास आप देख सकते हो कि अट्ठाईस हज़ार रुपये का मुझे nira से लोन यहाँ पे मिल चुका है और इस जिसका यहाँ पे तीन परसेंट एम आई है और तीन से छः मंथ के लिए मुझे ये लोन मिला है। तो हमने दोस्तों इस वीडियो में देख लिया कि हमने nira app में PDF upload, bank statement upload कैसे करते हैं। तो बहुत ही आसान तरीकों से और आसान भाषा में हमने आपको बताया कि Bank statement nira app में हम कैसे upload करते हैं। तो इसके बाद दोस्तों इस लोन को लेने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे दोस्तों देख सक-, देख सकते हैं कि यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन अट्ठाईस हज़ार का लोन मुझे अप्रूव, अप्रूव मिल चुका है और इसके बाद हम लोन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद लोडिंग क्रेडिट लाइन पर हमने क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हो अट्ठाईस हज़ार मुझे यहाँ पे लोन अप्रूव कर दिया गया है। इसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना होगा, गेट लोन पे हमें क्लिक करना होगा। लेकिन दोस्तों एक बात बताऊं, यहाँ पे जो देखिएगा, यहाँ पे देखिए जैसे मैंने गेट लोन पर क्लिक किया तो यहाँ पे दोस्तों गेट लोन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी। आप कितना लोन लेना चाहते हैं, आप अट्ठाईस हज़ार कम लेना चाहते हैं तो आपको इसको माइनस प्लस आप कर सकते हैं अपने हिसाब से, आपको जितने की ज़रूरत है आप ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद गेट my loan पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे गेट my loan पर क्लिक करेंगे तो आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा। तो दोस्तों हम इस वीडियो में खाली आपको बताए हैं कि हम Bank statement kaise upload करते हैं, करते हैं। तो दोस्तों आप सभी लोगों का कमेंट ये आता था कि सर हम Bank statement kaise upload करें, तो Bank statement uplo करना बहुत ही आसान है। तो दोस्तों छोटी सी वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा अपने फ्रेंड।